अभी मैं हूँ डीडीहाट में। तो कल अपर हिमा हिमालयन रेंज में काफ़ी स्नोफॉल हुआ है। तो मैं थोड़ा सा डीडीहाट से ऊपर एक झंडादार करके एक व्यूइंग स्पॉट है, वहाँ पर आया हुआ हूँ। चलिए मैं आपको यहाँ का व्यू दिखाता हूँ।
तो Didihat आता है पिथौरागढ़ ज़िले में। तो यहाँ से पंचाचुली का काफ़ी अच्छा व्यू आता है और साथ ही साथ कुछ हिमालयन पीक्स नेपाल की भी यहाँ से दिखाई देती हैं। ये है कुछ पंचाचुली का व्यू, थोड़ा फॉग की वजह से अभी दिख नहीं रहा है। तो जो हाईएस्ट पीक है वो है पंचाचुली टू एंड उसके बाद है थ्री, फोर एंड फाइव। तो अभी पंचाचुली वन दिख नहीं रही है फॉग की वजह से। तो अपर हिमालय में काफ़ी स्नोफॉल हुआ है। जो पीक दिख रही है आपको, तो टिपिकली यहाँ पे स्नो रहती नहीं है, लेकिन लास्ट सेकेंड जनवरी में काफ़ी हैवी स्नोफॉल हुआ है ऊपर। और ये ब्यूटीफुल व्यू है डीडीहाट टाउन से। तो सामने जो ये हिमालयन पीक्स दिखाई दे रही हैं, ये नेपाल साइड पे है। नेपाल में कांडा करके प्लेस है, तो ये पूरी पीक्स वहीं पर हैं अगर आपको इनके बेस कैंप पे जाना है तो। और इंडिया और नेपाल डिवाइडेड है काली नदी से, तो ठीक ये हिल्स के बीच में बह रही है काली नदी। और ये वाला जो माउंटेन है इसके बैक साइड में है धारचूला। तो धारचूला आता है इंडिया में, तो वो भी एक इंडिया नेपाल के बॉर्डर में है। तो और उसके बाद काली नदी और गोरी गोरी गंगा जो कि पंचाचूली साइड से आ रही है, दोनों मिलती है जौलजीबी पे। तो जौलजीबी भी यहीं पर कहीं पे बीच में है नेपाल की साइड को। तो जौलजीबी आता है इंडिया में, तो वो भी बॉर्डर में आता है। और सामने ये है सिराकोट मलेनाथ जी का मंदिर, और सामने ये दिख रही है आपको पंचाचूली पीक्स, और लेफ़्ट में है राजारंबा। तो जो गौरी गंगा नदी है वो ठीक इसके बैक साइड से, ये जो गंदूरा जंगल दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, इसके बैक साइड से रिवर आ रही है और उधर से काली रिवर आ रही है और दोनों जाके मिलती है जौलजीबी पे। तो ये काफ़ी ब्यूटीफुल व्यू आता है डीडीहाट से पूरा हिमालयन। तो अब हम निकल रहे हैं पिथौरागढ़ की तरफ। तो रास्ते से ये है पिथौरागढ़ एन एच नाइन से पंचाचूली का व्यू। तो पिथौरागढ़ आने के दो रास्ते हैं काठगोदाम से। एक तो आप आ सकते हैं टनकपुर, चंपावत, लोहाघाट होते हुए एन एच नाइन के थ्रू, और दूसरा रास्ता है भवाली, अल्मोड़ा, बेरीनाग, थल होते हुए। तो वो रूट पिथौरागढ़ आने के लिए आपको वाला रूट ज़्यादा आसान पड़ेगा, तो डिस्टेंस वाइज वो थोड़ा कम है, लेकिन कंफर्ट वाइज एन एच नाइन, तो क्योंकि ये अभी ये कनेक्ट करता है धारचूला को, तो बॉर्डर सिक्योरिटी की वजह से ये रूट को काफ़ी इंपॉर्टेंस दी गई है। तो अभी ये पूरा का पूरा डबल लेन हो चुका है, तो किसी किसी जगहों पे सिंगल लेन है जहाँ भी काम चल रहा है। तो आने वाले टाइम पे ये ज़्यादा कंफर्टेबल होगा अगर आपको पिथौरागढ़ और डीडीहाट आना है तो। तो अभी के लिए एन एच नाइन अगर आप टनकपुर साइड से आते हैं तो उसके लिए ये बेस्ट है। और अगर आप काठगोदाम से आ रहे हैं तो आप थल होते हुए आ सकते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो please subscribe to my channel. तो नॉर्मली मैं Uttarakhand में जो भी फेमस हिल स्टेशन हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करते रहता हूँ। और जब भी मैं ट्रैवल करता हूँ तो आप मेरे ब्लॉग्स फॉलो कर सकते हैं। And thanks again for watching. और अगर कोई भी आपकी क्वेरीज या फिर कोई कंसर्न हो तो कमेंट कीजिएगा, मैं उसको आंसर करने की कोशिश करूँगा।